हेलो गाइज, आज मैं आपको एक ऐसा चेस्ट्रेप बता हुगा, जिसमें आपको अपने अपोनेंट को पॉन का लालज देना है, और जैसे ही वो आपके पॉन को कैप्चर करेगा, समझ लो वो हमारे जाल में फस गया, लेकिन आप इस चेस्ट्रिक को तभी खेल पाओगे, जब आपको इसके सारे विरिएशन्स पता होगे, इसलिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, तो चलिए शुरू करते हैं, इस चेस्ट्रिक को पॉईजन पॉन ट्रैप भी कहते हैं, और आपको ये वाइट पीसी से खेलना है, आपको ये खेलना तब है, जब आपक के रिस्पॉन्स में, ब्लैक C5 चले, ये काफी पॉपॉलर ओपनिंग है, और इसको सिसीलियन डिफेंस भी कहते है, यहाँ पर आपको चलना है D4, और ब्लैक जैसी D6 चलेगा, आपको अपना पॉन आगे बढ़ाना है, ये काफी कॉमन ओपनिंग मूव्स है, जो कि आप अ अटेक हो रहा है, तो जो बहुत नैचुरल मूव है उसके लिए वो होगा क्यों अपनी इरानी को B6 पे चले, और इसी के साथ वो हमारे B2 वाले पॉन पर भी अटेक कर रहा है, लेकिन हम अपने पॉन को नहीं बचाएगे, और उसकी जगे हम अपने घोडे को भार निकाले इस पोजीशन में जो B2 पॉन है, वो एक पॉईजन पॉन है, अगर ब्लैक ने उसको कैप्चर कर लिया, तो समझ लो वो हमारे ट्रैप में फस गया, लेकिन यहाँ पर 90% अफ अपोनेंट लाजजी हो जाते हैं, वो देखते हैं और फ्री में पॉन मिल रहा है, तो वो उसक कैप्चर कर लेते हैं, और इस मूव के साथ ही ब्लैक हमारे ट्रैप में फस चुका है, चलिए देखते हैं कैसे, अगले ही मूव में आपको अपने हाती से उसकी रानी पर एटैक करना है, और उसकी रानी के पास केवल एक ही स्क्वेर बचा है बचने के लिए, जो की है A3, ब्लैक के पास यहाँ पर ऑप्शन नहीं है, उसको अपनी रानी को तो बचाना पड़ेगा ही, ब्लैक की रानी इस रो में तो कहीं नहीं चल सकती क्योंकि हर तरफ से एटैक हो रहा है, वो B4 और A5 पर भी नहीं चल सकती क्योंकि हमारा बिशप एटैक कर रहा है, ब्लैक की A2 वाले pawn को capture कर लेता है तो आपको उसकी रानी पर attack करना है अपने हाती को A1 पर चलते हुए फिर black के पास अपनी रानी को बचाने के लिए केवल एक ही square बचा है जो की है B2 square next move में आप अपने bishop को C3 पर चलोगे और इसी के साथ black की जो रानी है वो पूरी तरीके से trap डो चुकी है उसके पास कोई square ही नहीं बचा है बचने के लिए इसी लिए उसको मजबूरी में आपके हाती को ही मानना पड़ेगा और आप simply recapture कर लोगे अपनी रानी से और इस game को बहुत असानी से जीच जाओगे अगर हम थोड़ा पीछे जाए तो आप देखोगे black के पास दूसरा option यह है कि वो हमारे pawn को capture नहीं करे और उसकी जगे वो अपनी queen को a4 square पर चले अगर black ऐसा चलता है तो आपको एक killer move चलना है आप अपने घोडे से उसका प्यादा capture करते हुए उसको check दोगे और अगर उसने हमारे घोडे को capture करा तो इसकी राणी मर जाएगी क्योंकि next move में हम bishop to b5 चलकर उसके राजा और राणी दोनों को folk कर देगे इसलिए black हमारे घोडे को तो नहीं मार सकता और ना ही वो d7 पर चल सकता है क्योंकि फिर से bishop का folk लग जाएगा तो उसके पास एक ही move बचाया कि वो अपने राजा को d8 पर चले लेकिन उसके बाद हमस के प्यादे को capture कर लेगे और इसी के साथ हमस के राजा और हाती दोनों को folk कर रहे है black के पास यहां तीन options है लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया वो white squares में तो नहीं चल सकता क्योंकि फिर वापस से bishop का check आ जाएगा so basically उसके king के पास के वाल एक ही option बचा है जो कि है king to c7 उसके बाद आप अपने bishop को f4 पर चल कर check दोगे अब black का king b6 पर तो नहीं चल सकता क्योंकि हमारा हाथी attack कर रहा है और c6 पर हमारा pawn attack कर रहा है इसलिए उसको check को block करने के लिए अपने pawn को आगे बढ़ाना पड़ेगा बट इस position में black का pawn capture हो रहा है on poson से और black के king को check लग रहा है इस position में black का raja पूरी तरीके से first चुका है क्योंकि पूरी d file पर हमारी queen attack कर रही है और पूरी b file पर हमारा हाथी अगर वो oot से check को block करता है तो simply हम अपनी rani से उसका checkmate कर देगे लेकिन अगर वो अपने king को c6 पर चलता है तो आप अपने knight को d8 पर चलते हुए उसका checkmate कर दोगे तो ये था poison pawn trap अगर आप कोई chest trick पसंद आई वीडियो को like करो और ऐसी ही और chest tricks के लिए चैनल को subscribe करो मिलते हैं next वीडियो में